आज मैं आपको कानपुर के जू का एक और आकर्शन पक्षी लोग दिखाने जा रहा हूं इस पक्षी लोग में आप पक्षियों को बेहदी करीब से देख सकते हैं पक्षी लोग को बहुत ही बड़े शेटफल में बनाया गया है जिसमें दोनों तरफ जील और जमीन के बीचों बीच एक ब्रिज है जो जाली से ढखा हुआ है ताकि आप पक्षियों को करीब से देख सकें परंतु उन्हें चू या परिशान ना कर सकें पक्षी लोग बहुत ही बड़े शेटफल में बने होने के कारण बहुत सारे पक्षियों का एक साथ नजारा ले सकते हैं इसमें बहुत सी प्रजाती के पक्षी एकी पिंजरे में देखने को मिलते हैं जैसे की बतक, सारस, मोर, हंस, बटेव, कोयल, कववा, तोता, राजहंस, पेलिकन, जलपक्षी, इत्यादी पक्षी लोक में नाश्टे हुए मोर का द्रिश बहुत ही आम है और आप बड़े आराम से देख सकते हैं नाश्टे हुए मोर को देखना बहुत ही सुन्द लगता है जो आखों को मोह लेता है और मन को प्रसंद कर देता है पक्षी लोक की जल में सारस और बतके तैरती हुई बहुत ही सुन्दर लगती है पक्षियों के पिंजरे में देखना और पक्षी लोक में देखने में बहुत अंतर है जिसे आप महसूस कर सकते हैं ये कानपुल जू की शान बढ़ाता है और एक अलगी आकर्शन है आपू जूप